हेलो हेलो नमस्ते, गुड मॉर्निंग। देखिए बहुत ढेर सारे लोग हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे हैं, वीडियो में कमेंट कर रहे हैं कि khesari भैया का agreement के लेकर कुछ अपडेट बताइए, क्योंकि आज से कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाया था ये वाला, और इस वाले वीडियो में बताया था कि तीन तारीख khesari भैया का लास्ट डेट है फिर से फाइल करने का। अगर नहीं करते हैं तो khesari भैया का जो agreement है वहीं पर बंद हो जाएगा और khesari भैया को global music junction को गाना देना पड़ेगा। ऐसे ऐसे करके हमने वीडियो बनाया था। उसके बाद में बहुत ढेर सारे लोग हमारे इंस्टाग्राम पे जाके मैसेज कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं कि भैया जो बताया था आपने क्या हुआ, फिर से फाइल किया गया कि नहीं, कि अब वही चलेगा जो फाइनल रिजल्ट आया है कोर्ट की तरफ से, अब वही डन हो चुका है, अब khesari भैया मतलब केस नहीं लड़ेंगे। तो उस सबको लेकर मैंने सोचा कि एक अपडेट बता दूं आप सबको, क्योंकि आप भी बड़ा चिंतित हैं क्या हो कैसे हो। देखिए इस केस को लेकर हमने भी पता किया, बहुत जगह पे पता किया कि क्या कैसा अपडेट है, तो अभी कुछ मुझे क्लियर बताया नहीं जा रहा है कहीं से, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन मैं एक हिंट दे देना चाहता हूं आप सबको कि क्या माहौल है। देखिए कल कल शायद कल या परसों khesari भैया अब लाइव आते हैं और लाइव में जो है आ, ये बातें बोलते हैं,
और आप लोग भी जान ही रहे हैं क्यों छूट नहीं छूट रहा है, क्यों प्रॉब्लम है। तो ठीक है, अभी लगातार आप लोगों को गाना khesari म्यूजिक वर्ल्ड पे ही मिलेगा मेरा।
अब देखिए ये बातें सुनने के बाद में आप सबको समझना पड़ेगा कि khesari भैया फिर से फाइल कर चुके हैं, क्योंकि अगर ऐसा बोल रहे हैं कि अभी एक ही कंपनी से गाना आएगा, थोड़ा agreement में फंसा हुआ परेशान हूँ, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं गाना रिलीज हो जाने के बाद चार तारीख के बाद ये लाइव आते हैं, तो कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है कि जिसकी वजह से भैया ऐसा बोल रहे थे। तो हो सकता है कि केस को आगे बढ़ाया गया हो और khesari भैया फिर से जो है केस लड़ेंगे, ठीक है। लेकिन अब टेंशन वाली बात है, अब देखते हैं कब तक ऐसा चलता है। मेरा तो ये मानना था कुछ ना कुछ शट डाउन कर लेना चाहिए khesari भैया को और मामला को दूर करना चाहिए, क्योंकि अगर पैसे की बात है और किसी की बात है तो मुझे लगता है कि आज यहाँ पे पैसे की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे आज स्टारडम की और स्वाभिमान की बात हो रही है, इसलिए भैया लड़ रहे हैं, मुझे जहाँ तक लग रहा है। तो पैसे की बात होता तो कब तक केस ख़त्म हो जाता। तो अब तो देखते हैं क्या होता है कैसे होता है अब, लेकिन बुरा तो लग रहा है। अगर ये सब केस फाइनल हो जाता तो कम से कम हम लोग भी दहाड़ पाते अच्छे से खुल के। हालांकि हम दहाड़ रहे हैं, भले गाना ना आए, फिल्म तो आ रहा है, फिल्म का गाना आ रहा है, khesari म्यूजिक लोकल से कभी कभी गाना छूट रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, दहाड़ेगा, हम लोग दहाड़ेंगे, ऐसे ही दहाड़ेंगे, उतना टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि शेर के फ़ैन हैं, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं, agreement में अगर आगे भी बढ़ाया जाता है, अगर भैया को गाना भी देना पड़ जाता है तो दो हज़ार पच्चीस दिसंबर क्या तक ऐसे कुछ डेट था, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। क्या है, चौबीस बीतने ही वाला है, अब पच्चीस का इंतज़ार कर रहे हैं, क्या प्रॉब्लम है, हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, धीरे धीरे होता है ऐसा कभी कभी, ठीक है। लेकिन मेरा शेर को कितनी बार लोगों ने सोचा कि agreement में फंसा के बर्बाद ही हो जाएगा, रोड पे आ जाएगा, लेकिन ऐसा अभी तक नहीं हुआ। सरकार दहाड़ ही रहा है, कोई कितना भी बजा ले, किया ले, क्या कर ले, चल ही रहा है, अभी चल ही रहा है, देखते हैं कब तक चलेगा। बाकी यही अपडेट था, टेंशन लेने की बात नहीं। मुझे लग रहा है कि इसको आगे बढ़ा दिया गया है क्योंकि लाइव में यही सब khesari भैया हिंट दे रहे थे, ठीक है। चलता हूँ, नमस्कार।